नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आज दुनिया भर की पड़ताल में हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी जगह की जिसके बारे में भारत में चर्चा बहुत कम होती है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे उसकी भूमिका अलग-अलग चरणों में बहुत अहम रही है। पिछले दिनों वह खबर में आया हैती, जब वहाँ के प्रेसिडेंट की हत्या हुई, उसके बाद से लगातार उस पर अलग-अलग ढंग से खबरें आ रही हैं। इस पर बात करने के लिए NewsClick के एडिटर-इन-चीफ प्रबीर पुरकायस्थ हमारे साथ हैं। प्रबीर, बताइए कि ये जो खबर आई जिसके बाद दूसरे ढंग की दिलचस्पी हुई कि कैसा मुल्क है, किस तरह से वहाँ की संपदा चलती है, किस तरह की वहाँ पॉलिटिक्स है, और ख़ास तौर से मुझे लगता है कि जिस तरह से गुलामी के ख़िलाफ़ जो वहाँ का पूरा आंदोलन रहा है, उस पर अगर हम आपके साथ बात करें तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि दर्शकों को शायद उसके बारे में बहुत कम पता है, उसका हवाला भी बहुत कम आता है। सबसे पहले तो आपको क्या लगता है जिस तरह से खुलेआम सरेआम हत्या हुई प्रेसिडेंट की, वो क्या है, उसके पीछे की कहानी क्या है और किस तरह का एज अ देश, एज अ कंट्री वो कैसा है?
देखिए, हैती को दुनिया में एक बास्केट केस के तौर पे देखा जाता है, क्योंकि उसमें भूकंप में बहुत सारे लोग मरे थे। उसके बाद वहाँ पर स्मॉल पॉक्स की वहाँ पर बीमारी फैली, जिसके लिए कहते हैं कि जो हमारे यहाँ से नेपाल, हिंदुस्तान से जो लोग गए थे यूनाइटेड नेशंस के फोर्स के तहत, उनके ज़रिए फैला। तो हैती को दुनिया में एक फेल्ड स्टेट के रूप में देखा जाता है और अभी भी उसका वजह क्या है वो बाद में आता हूँ, पर अभी भी जो चीज़ें हमको देख हम देख रहे हैं वो यही है कि वहाँ स्टेट करीब करीब पिछले 10-15 साल में लगता है एक कोलैप्स करने की स्थिति में है। वो एक वक्त पे एनजीओ पैराडाइज एनजीओ को हाथ में कर दिया था, फंडिंग एजेंसीज को हाथ में कर दिया था। अमेरिका उसके पीछे उसका बहुत बड़ा हाथ इसमें था, इसको इस तरह से तहस नहस करने की। और इसके साथ साथ पिछले जो तीन चार पाँच साल में जो चल रहा है, पूरी तरह से एक इंस्टेबिलिटी के माहौल वहाँ पे है, क्योंकि वहाँ पर राष्ट्र जो बुनियादी न्यूनतम चीज़ें हैं वो भी आम जनता को नहीं दे पा रही है। और उसके साथ साथ वहाँ पर विषमता, इनइक्वालिटी बहुत बड़ा है। तो हैती का एक सेक्शन के पास बहुत पैसा है, जो आम जनता के पास करीब करीब कुछ भी नहीं है। तो ये एक राष्ट्र के लिए स्टेबिलिटी पैदा नहीं कर सकता। तो लगातार वहाँ पे ये तो कूस, ये तो पीछे से सरकार बदलने की जो ये दौर चल रही है, दौर चल रही तो ख़ास तौर से इसके पीछे अमेरिका की बहुत बड़ा हाथ है, फ्रांस की भी कुछ हद तक हाथ है, क्योंकि फ्रांस इसको पुराना कॉलोनियल पावर है तो वहाँ पर भाषा जो है क्रियोल जो कि फ्रेंच से मिलता जुलता है उसका इस्तेमाल होता है।
कोशिश चलती रहती है अपनी। हम्म।
तो ये इनकी एक न्यू कॉलोनी, नया उपनिवेश के रूप में इसको अमेरिका कंट्रोल कर रहा है, पर उसके साथ साथ वहाँ जो बुनियादी व्यवस्था रखनी चाहिए उसके और कोई रुझान है नहीं। तो उसको कैसे बंदूक से बीच बीच पे उसको दबा के फिर कुछ श्रृंखला लाया जाए, यही कोशिश हो रहा था। ये प्रेसिडेंट भी उस तरह उसकी कोई लेजिटिमेसी इस वक्त नहीं थी, क्योंकि जिस तरह से प्राइस राइज, बुनियादी चीज़ें नहीं मिलने की व्यवस्था अवस्था वहाँ पर है, तो ये देखते हुए उनकी भी लेजिटिमेसी काफ़ी कम थी। प्राइम मिनिस्टर को उन्होंने बर्खास्त किया था इस इस असैसिनेशन के पहले, और अभी वहाँ पर दो प्राइम मिनिस्टर दावेदार है। एक जो सेनेट के कांग्रेस के प्रेसिडेंट है, उन्होंने उन्होंने कांग्रेस में एक उन्होंने उन्होंने किसी को निर्वाचित किया, और जो पुराना प्राइम मिनिस्टर थे जिनको उन्होंने बर्खास्त किया था मोइशे, प्रेसिडेंट मोइशे ने, वो भी कह रहे हैं मैं भी प्राइम मिनिस्टर हूँ। तो वो अब कौन उसका दावा कर सकता है प्राइम मिनिस्टर होने का, प्रेसिडेंट होने का? जिसको कहते हैं एक प्रेसिडेंट जब चला जाता है तो सक्सेशन क्या होना चाहिए वो भी साफ नहीं है इस वक्त।
तो उसके बाद का जो पदभार है,
तो अनिश्चयता वहाँ पर बहुत सारे हैं। मारा किसने, ये एक बहुत बड़ा सवाल है, इसके बारे में अभी भी साफ तस्वीर नहीं है। ये तो साफ है कि कोलंबियन एसासिन्स ये बाहर से आए थे, कोलंबिया से आते आए थे। वो कोलंबियन आर्मी के एक सर्विसमैन है, वहाँ पर कोलंबियन आर्मी में पहले थे। अब क्या वो ड्रग डीलर्स के लिए आए थे और किसी वजह से?
क्योंकि ड्रग्स का ड्रग्स को लेकर भी इस मुल्क का नाम काफ़ी आता रहा प्लेयर्स के तौर पे अलग अलग ढंग से।
देखिए, Haiti बहुत बड़ा प्लेयर नहीं है, बहुत बड़ा प्लेयर तो कोलंबिया है।
नहीं, प्लेयर्स के निशाने पर।
मैंने कहा प्लेयर तो कोलंबिया है जहाँ से ये लोग आए हैं।
हाँ।
तो ये, ये Haiti का ड्रग ट्रेड कंट्रोल करना कौन कर रहा था? क्या वहाँ पर कोई ड्रग, बहुत बड़ा ड्रग डीलर उस इलाके का Haiti में था जिसको Haiti सरकार ने अमेरिका का हवाले कर दिया था? क्या इसके वजह से हुआ है? रिवेंज था और कुछ चीज़ है? ये अभी तक साफ तस्वीर नहीं है। इतना साफ है कि उसमें दो एक्स Haiti के लोग जो अमेरिका में बसे थे उनका हाथ है, और करीब 18 से 24 अलग अलग नंबर्स देखने को मिल रहा है। ये कोलंबियन वो लोग जो आए थे वो एक सर्विसमैन है, पहले कोलंबियन आर्मी में थे, वो लोग आए थे, और ये जो हिट है प्रेसिडेंट का असैसिनेशन है, इन्हीं लोगों ने किया, इतना तो साफ है इस वक्त। और उन्होंने को उनको पकड़ लिया है, Haiti की जो सरकारी फौज है या पुलिस है उन्होंने पकड़ लिया है। तीन को उन्होंने मार भी दिया है, पर दूसरे लोग उनके इस वक्त कब्जे में है। तो देखना पड़ेगा इसकी कॉन्स्पिरेसी इसके पीछे क्या है, उसको देखना पड़ेगा। पर मूल चीज़ मेरे ख्याल से ये इंस्टेबिलिटी असैसिनेशन नहीं है। मूल चीज़ है कि Haiti की जो शासन व्यवस्था है, इसको पिछले सौ साल से अधिक इसको तहस नहस करने में अमेरिका के बहुत बड़ा हाथ रहा है, उसके पहले फ्रेंच के।
लेकिन जब आप बार बार बोलते हैं, जैसे कि मान लीजिए अमेरिका का हाथ रहा है, फ्रांस का उस पर शासन ही था, और जिस तरह से उसने गुलामी के खिलाफ एक बहुत ऐतिहासिक कदम उठाया, और लेकिन वो तो गुलामी, अपनी गुलामी से भी बाहर आ गया भाई, फ्रेंच भी चले ही गए वहाँ से, अमेरिका का दबदबा रहा। ये जो रिश्ता है कि अमेरिका और फ्रांस के बीच जो वो फंसा, और जो आप बता रहे हैं कि पिछले तकरीबन सौ साल से उसको अस्थिर करने की जो साजिशें रहीं या कोशिशें रहीं, जिसे अलग अलग ढंग से लोग देख सकते हैं, उससे फ़ायदा क्या? मान लीजिए अमेरिका और फ्रांस को क्या फ़ायदा मिलेगा कि Haiti जैसे देश को इतना अनस्टेबलाइज करके क्या फ़ायदा उससे, उनको कुछ फ़ायदा है?
देखिए, अमेरिका का तो इतिहास पिछले सौ साल की है, इसके पहले के इतिहास अगर देखें तो फ्रेंच की इतिहास है, जिसमें अमेरिका, ब्रिटेन सबने सहयोग दिया था। Haiti की सबसे बड़ा जो कह सकते हैं उनका पाप क्या था, सबसे बड़ा उन्होंने कौन सी जुल्म की थी जिसके लिए इतनी सज़ा Haiti को 200 साल से मिल रहा है। उन्होंने Slavery के ऊपर, आपने जो कहा गुलामी के खिलाफ कदम ही सिर्फ नहीं उठाया, सफल हुए गुलामी Haiti से निकाल देने का। ये एक बहुत बड़ी चीज़ थी, क्योंकि इस सैन डोमिंगो के नाम पे वो कॉलोनी थी, वहाँ पे उस द्वीप में दो दो तिहाई हिस्सा स्पेन के पास था और ये हिस्सा एक तिहाई हिस्सा फ्रांस के पास था। सैन डोमिंगो के नाम से उन्होंने कब्जा किया था। जो वहाँ पर स्लेव रिवोल्ट जो हुआ था, गुलाम जो थे वो अफ्रीका से लाए जाते थे और हर साल तीस हज़ार स्लेव्स गुलाम लाए जाते थे, जिनको शुगर कल्टीवेशन, कॉफ़ी वगैरह भी था, शुगर मुख्य चीज़ था, शुगर कल्टीवेशन में उनको इस्तेमाल किया जाता था और उनके एक तिहाई हिस्सा तीन साल के अंदर मर जाते थे। ये इसका पूरा इस तीन साल ही एक स्लेव का उम्र होता था वहाँ पर आने का बाद।
वहाँ से आने के बाद यहाँ पे जो काम करना था।
तो ये जो एक भयानक शोषण था, उसके खिलाफ इन्होंने बंदूक उठाई थी। उन्होंने बंदूक छीना, लड़ाई की और फ्रांस को हरा दिया था, एक बार नहीं दो बार। और जब फ्रांस ने उस वक्त, आप सम, समझ लीजिए वक्त क्या है, ये 1791 की बात कर रहे हैं, जो फ्रेंच रेवोल्यूशन हो चुका है, रेवोल्यूशनरी फोर्सेस की जो वहाँ पर डिक्लेरेशन थी फ्रांस में कि हम हर इंसान को बराबर समझते हैं, वही उन्होंने यहाँ पर कहा था। तब फ्रांस ने कहा था ये काले लोगों के लिए नहीं है, वो तो संपत्ति है, ये सिर्फ हमारे यहाँ के लोगों के लिए है। तो संपत्ति जब विद्रोह किया, अब स्लेव रिवोल्ट हुआ वहाँ पर, फ्रांस को हरा दिया। तो नेपोलियन इसके बाद उस वक्त फ्रांस के नेता थे, तो नेपोलियन तब तक अपने आप को राजा भी घोषित कर, एम्परर भी घोषित कर चुके थे। तो नेपोलियन अपने रिश्तेदार के साथ चालीस हज़ार सेना हैती में भेजा था। उस वक्त चालीस हज़ार बहुत बड़ा संख्या होता है सेना के रूप में, हैती के भेजा था और वो हार गए थे। वो हार जाने से जो उनकी नॉर्थ अमेरिका में उनकी जो एक साम्राज्य था, जो कि उस वक्त जो अंग्रेज़ ने जो खोया था, जो अमेरिका युक्त राष्ट्र हम कहते हैं, वो तेरह कॉलोनी ब्रिटेन के थे, वो जो आज़ाद हुए थे, इसकी बराबर भूमि फ्रेंच के पास थे। वो हार जाने के बाद उन्होंने उनको पंद्रह मिलियन डॉलर में शायद बेच दिया था, तो उसे उनका साइज डबल हो गया था। तो अमेरिका को स्थापना करने में, अमेरिकी युक्त राष्ट्र को स्थापना करने में हैती की सबसे बड़ा भूमिका तो ये रहा। उनके लिए बहुत भारी पड़ा, क्योंकि जेफरसन जब प्रेसिडेंट बने तो उनका कहना था कि ये जो बीमारी है Slavery ख़त्म करने की, ये बीमारी हैती से फैलना नहीं चाहिए। तो
मतलब हर हाल में जो रिवोल्यूशन है, स्लेव रिवोल्ट, वो वहीं सीमित रहना चाहिए,
क्योंकि फ्रांस, स्पेन, इंग्लैंड, अमेरिका, युक्त राष्ट्र, चारों स्लेव मुल्क थे, Slavery था। कैरिबियन में फ्रांस, स्पेन, इंग्लैंड तीनों की कॉलोनीज थे वहाँ पे, तीनों स्लेव लेबर पे चलते थे। ब्राज़ील में बहुत बड़ा स्लेव लेबर चलता था, पोर्टुगीज की कॉलोनी थे। और अमेरिका आप जानते ही है, वहाँ पर Slavery पूरी तरह से बरकरार थी। तो ये जो स्लेव पावर्स थे, जो कि कॉलोनियलिज्म का फाउंडेशन बनाते हैं दुनिया में, इसकी फाउंडेशन Slavery पे बसी हुई है,
मतलब उपनिवेशवाद की पूरी की पूरी आधार गुलामी पर है।
गुलामी पे है। क्योंकि पूंजीवाद, एक मिनट, पूंजीवाद और ये Slavery, गुलामी, ये एक बहुत अनोखा उस वक्त उन्होंने जोड़ लगाया था कि पूंजीवाद के साथ साथ Slavery चल सकता है और उसकी श्रम से हम मुनाफा कमाएंगे।
लेकिन अमेरिका में भी तो ज़्यादा मुनाफा कमा सकते।
तो इसको हम ना समझे कि पुरानी Slavery से इसका कोई मतलब है, ये एक पूंजीवादी Slavery था जो कि इंसान को एक प्रोडक्टिव फोर्स के रूप में देखता था। जैसे मशीन को देखता है, उसका कितना मियाद है, पाँच साल, दस साल, इसके बाद उसको फेंक के और एक मशीन खरीदेंगे। इसी तरह इंसान को सोचना, ये जो समझ है, इसके लिए हैती उनके लिए बहुत बड़ा एक ऐसा खतरा था कि ये पूरा हमारा इस इलाके को डिस्टेबलाइज कर देगा जो Slavery पे चल रहा है। इसीलिए उन्होंने हैती को कभी माफ़ नहीं किया और फ्रेंच के साथ मिल के फ्रांस वहाँ पर अपने जहाज़ भेजे, उन्होंने हैती पर एक शर्त थोपा था, ठीक है अपने स्लेवों को मुक्ति दिया, पर उसको मुक्त करने में हमारी जो नुकसान हुई है, क्योंकि उसका तो कहाँ कीमत था, तो उसकी आपको मुआवजा देना पड़ेगा। आप हैरान होंगे, उस मुआवजा उसकी नेशनल इनकम अगर कहें, उसका 80% हैती को उसका नेशनल इनकम को देना पड़ा था फ्रांस को। और ये मुआवजा उन्नीस सौ सैंतालीस तक मेरे ख्याल से वो चलता रहा। तो हैती आज सबसे गरीब मुल्क हम कहते हैं, इसीलिए कि फ्रांस को उन्होंने मुआवजा दिया। और अगर ट्वेंटियथ सेंचुरी की इतिहास देखें तो उसमें अमेरिका ने उसको एक बार कब्जा किया था, 20 साल कब्जे में रखा, विल्सन, प्रेसिडेंट विल्सन के उस वक्त अमेरिका में प्रेसिडेंट थे, और उसके बाद उन्हीं की शासन वहाँ पर चलती रही। पापा डॉक दुआवलियर बहुत ही घटिया किस्म के किस्म के इंसान थे, उसको बेटे ने इसके बाद उन्होंने सौंपा था अपना राज। तो ये जो है पूरी अमेरिका के साठगांठ से नहीं, उसके पूरे पूरा अमेरिका की उसकी अमेरिका करीब करीब साम्राज्यवादी शक्ति ओपनली ही आ गया इस तरह से, क्योंकि कब्जा भी किया, इसके बाद अपने वहाँ पर पुतले बैठाए, क्योंकि तब तक क्यूबा उनके लिए खतरा पैदा हो गया था।
मतलब फ्रांस बाहर गया, उसके बाद अमेरिका ने उसकी पूरी कर
तो क्यूबन रेवोल्यूशन के बाद इन्होंने हैती को वहाँ पर, और उनको लगा कि यहाँ पर सब जगहों पर खतरा है कि वामपंथी फिर यहाँ पर ना पनप जाए, तो यहाँ पर डिक्टेटरशिप, जितना घटिया डिक्टेटरशिप हो सकता है उस पर कोई इतराज़ नहीं है, उनको बरकरार रखने का उनका षड्यंत्र रहा या उनकी साजिश रही, ये तो उनकी राजनीति रही जो भी कहे, तो ये चलता रहा। तो हैती का ये पूरा शोषण और जो पूरी तरह से जो मैंने कहा कि फ्रांस के ज़रिए पहले पनिश करना, और हैती को उन्होंने कभी माफ़ नहीं किया, क्योंकि ये उद्दंडता कि हम बराबरी मांग रहे हैं, ये इसे एक्स स्लेव नेशन जो है, एक्स कॉलोनियल नेशन, कभी माफ़ नहीं किया हैती को। और इसीलिए हैती को इस न, इस तरह दिखाने का दुनिया में जो साजिश है, इसके पीछे ये मकसद भी उनका है।
कि इस तरह से जो गुलाम देश है वो बना रहे। लेकिन अभी की जो तारीख में जिस समय हम बात कर रहे हैं उस समय अमेरिका का ज़्यादा दबदबा उस पर है और जो अर्थव्यवस्था पूरी बैठी है, अर्थव्यवस्था के साथ साथ बाकी जो बुनियादी चीज़ें हैं, ख़ास तौर से वहाँ पर मैं देख रही थी कि महंगाई को लेकर जो गैप है, इकोनॉमिक डिवाइड, वो भी बहुत बार्बरिक किस्म का है जो वहाँ पर है। एक संपन्न जो हिस्सा है वो भी बहुत वेल ऑफ, मतलब जो वेल ऑफ है वो भी एक ऐसा हिस्सा जो लंबे समय से बरकरार है। तो ये जो डिवाइड है लेकिन चुनाव होते हैं वहाँ पे, मतलब सारी चीज़ें दूसरे ढंग से भी बनी हुई हैं, तो ये दोनों चीज़ें एक साथ चल रही हैं वहाँ पर।
देखिए, एक बार वहाँ पर अरिस्टिडेस करके एक शख्स थे जो जीत गए थे प्रेसिडेंट। उसके बाद उनको हटा दिया गया क्योंकि वो खतरा पैदा कर रहे थे इन सब चीज़ों को लेके। तो उसके बाद वहाँ पर अस्थाई जो क्या कहते अराजकता जो हुए उसके लिए उनको फिर वापस लाना पड़ा। पर शर्त अमेरिका का वही था अरिस्टिडेस को वापस लाने में कि आप आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक की बात सुन के चलेंगे। तो उसके वजह से जो आप चीज़ें कह रहे हैं, अरिस्टिडेस के रहते हुए भी वो चीज़ें सुधर सुधर वो सुधार नहीं पाए और उनको भी पाँच सात साल बाद उनको भी निकाल दिया वहाँ से। और निकालने के बाद उन्होंने फिर चुनाव चुनाव जीते, इसके बाद भी उनको निकाल दिया गया। ये जो रहे हैं इसीलिए कि अरिस्टिडेस दोबारा जब जीते थे तब उन्होंने दावा किया था कि हम ये आईएमएफ वर्ल्ड बैंक की पॉलिसीज़ को ख़त्म कर देंगे। तो अमेरिका स्वभाव है, स्वाभाविक है, इसके बाद अमेरिका उनको रहने नहीं दिया। अभी भी उनकी पार्टी इलेक्शन चुनाव में वो हिस्सा नहीं ले सकती, उनको डिसअलाउ कर देते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं इसके पीछे यही है कि ये एक तरह से आर्थिक गुलामी, Neo -colonial की पॉलिसीज अमेरिका के इसके बारे में रहा है। सिर्फ इतना ही फ़र्क है कि Hugo Chavaz जब थे और बाद में भी वेनेजुएला बहुत कोशिश किया हैती को समर्थन करने में, ख़ास तौर से तेल उनके खरीदने की क्षमता नहीं थी, काफ़ी बहुत ही सस्ते दाम पे तेल दिया पर शावेज ने, वेनेजुएला ने दिया।
शावेज ने, वेनेजुएला ने दिया।
पर इसके बाद उनके उन्होंने कहा था इसका पैसा जो है हम आपसे लेंगे नहीं, वो भी पैसा जमा कर करेंगे वहाँ पर, आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। वो पैसा भी चोरी हो गया। तो जब इसके लिए जब बवाल मचा वहाँ पर, तब फिर वहाँ पर अशांति होती है, फिर वो डिक्टेटरशिप की बात आती है, कैसे जनता की बातें दबाई जाए। पर इसके पीछे और एक इतिहास है कि वेनेजुएला ने क्यों ये मदद की, और ये भी इतिहास हमें समझना पड़ेगा। वेनेजुएला इसीलिए मदद किया, उन्होंने कहा Simon Bolivar हम हमारी आज़ा हमको आज़ादी दी, लैटिन अमेरिका मानते हैं Simon Bolivar उनका लीडर थे जिन्होंने स्पेन को हराया था। Simon Bolivar वो वहाँ से लैटिन अमेरिका से, साउथ अमेरिका से हैती गए थे, वहाँ से इन्हें शस्त्र लिया, वहाँ से उन्होंने ट्रेनिंग लिया,
हैती में उनको हैती में उनको प्रशिक्षण मिला।
प्रशिक्षण मिला, आर्म्स मिले। हेटियन सोल्जर्स भी उनको साथ कुछ गए थे, पर मूलतः Latin American soldiers South America के लोग ही थे, पर उनको शिक्षा मिला, आर्म्स मिला, ये सब लेके वो वापस जब गए तब वहाँ जीते थे। तो उन्होंने वेनेजुएला के Hugo Chavez ने ही कहा था, हम मदद नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ वापस कर रहे हैं वो चीज़ जो हमें हैती से मिला था। हमारी आज़ादी की जो विरासत है वो हैती से।
इतनी बार हम बात कर रहे हैं फ्रांस की, दूसरे संदर्भ में देखें तो फ्रांस अभी भारत के लिए और ख़ासतौर से फ्रांस का जो कोर्ट है, जो अदालत है, वो भारत के लिए थोड़ा सरदर्द बनी हुई है। अभी वहाँ उन्होंने एक कंपनी को कहा है कि भारत की जो 20 संपत्ति हैं, जो तकरीबन 20 मिलियन यूरोज़ हैं, उनको वो ले लें। ये क्या मामला है? पहले राफेल, फिर ये।
देखिए, राफेल की तो बात अलग, इसकी बात बिल्कुल अलग, क्योंकि हमें जैसे कहते हैं हम जब एग्रीमेंट करते थे विदेशी पूंजी यहाँ निवेश करने की, तो उसके साथ साथ हम और कुछ एग्रीमेंट साइन करते हैं। तो उस एग्रीमेंट्स में हमारा ये है कि जिसको कहते हैं हम क्या क्या शर्त मान रहे हैं, और इस तरह के एग्रीमेंट्स हम बहुतों के साथ साइन करें, बहुत देशों के साथ साइन कर चुके हैं। और ये भी उसमें कहते हैं कि उसमें इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन भी हम उन इन इन्वेस्टमेंट्स के लिए मान चुके हैं। जैसे केयर्न्स एनर्जी के साथ हमने संबंध किया, चुक्ति की, तो उसमें एक क्लॉज होता है कि हम इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन मानते हैं और इस चुक्ति के तहत हम इसकी जो चीज़ें हैं ये गवर्न होगी। तो ये दो शर्त जो हम मान लेते हैं, इसमें ये चीज़ है कि आप अगर कोई कार्रवाई करते हैं तो इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन में जा सकता है। तो केयर्न्स एनर्जी के ख़िलाफ़ हमने जो कार्रवाई की, तो केयर्न्स एनर्जी कहा कि हमारा इस पर दो बिलियन डॉलर के नुकसान हुआ और इंडिया इसको नहीं दे रहा है। तो आर्बिट्रेशन में गए, आर्बिट्रेशन में वो केस जीत गए। केस जब जीत गए, अब हम हिंदुस्तान ने कहा कि हम इसको मानते नहीं हैं।
नहीं मानते हैं।
अब ये सवाल है कि इस तरह से पहले आपने इन चीज़ों को साइन जो किया था, ये बहुत बड़ी गलती थी। इसके साथ साथ जब
मतलब आपका मानना है कि इस तरह का केन से एनर्जी के साथ हमें साइन नहीं करना चाहिए था,
के केयर्न्स एनर्जी की तो बात दूर की है, वहाँ आर्बिट्रेशन आपने मान लिया, इसके सब पहले जो एग्रीमेंट्स आपने किए दूसरे देशों के साथ, यूरोपियन यूनियन के साथ, इंग्लैंड के साथ, यूके के साथ आपने जो किया है, इनके जो इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट्स आपने साइन किया है, उन इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट्स में बहुत सारे क्लॉजेस हम बहुत पहले से कहते आए हैं, हम नहीं बहुत सारे लोग कहते आए हैं, ये बहुत ख़तरनाक है। आप इन्वेस्टमेंट के लिए आमादा हो कि इन्वेस्टमेंट लाओ, इन्वेस्टमेंट लाओ, पर जो आप एफडीआई के लिए जो आप साइन कर रहे हो ये आपके लिए बहुत भारी पड़ेगा।
जल्दी आ जाए, एफडीआई आए।
वही अब हो रहा है। हमने पहले बार हार गए थे, आपको याद होगा एनरॉन केस में भी हम हार गए थे।
हम्म हम्म
उसमें क्या उन्होंने क्या कबूल किया था हम पैसे देंगे, वो किसी को बताया नहीं आज तक। कितना हमको देना पड़ा एनरॉन को। एनरॉन तो ख़त्म हो गया था, एनरॉन का जी जो है उसका भार ले लिया था, तो जी को हमने कितना पैसा दिया हमें मालूम नहीं है।
पर यहाँ पर पब्लिक है, केयर्न एनर्जी के साथ जो है वो हम आर्बिट्रेशन हार गए। इसके बाद हमें कोई कदम नहीं उठाया कि इसका क्या हम करेंगे। अब केयर्न एनर्जी क्या कर रहा है, किसी भी देश में आपकी जो प्रॉपर्टी है भारत सरकार की, वो प्रॉपर्टी जब्त,
हम्म यहाँ पे बीस हाँ बीस भारत की जो प्रॉपर्टीज हैं।
भारत सरकार की सरकारी कंपनियों की प्रॉपर्टी है, इंडियन एयरलाइंस का जहाज, किसी भी आपके दूतावास की बिल्डिंग्स भी वो सीज करने की क्षमता हो सकता रखे। तो जो जो प्रॉपर्टीज़ आपकी है उसको सीज करने के लिए मूव कर रहे हैं। तो इसके खिलाफ हम क्या करना चाहते हैं, ये सरकारी तौर से कोई आया नहीं, सरकार की ओर से कोई बात नहीं आई। हम करेंगे क्या, हम हर केस क्या लड़ेंगे, केयर्न एनर्जी जहाँ जहाँ पर हमारे खिलाफ केस करेंगे हम इसको लड़ेंगे। तो ये एक बेवकूफ़ी वाली रास्ते पर हम इस वक्त चल रहे हैं चल रहे हैं। पर सवाल हम कि यहाँ पर केयर्न एनर्जी क्या इससे सबक हमें मिल रहा है कि इस तरह के एग्रीमेंट्स हम नहीं करेंगे, इस तरह से हम लोगों को बुलाएंगे नहीं कि आप आइए पूंजी लाइए हम सब कुछ दे देंगे आपको, इस तरह के एग्रीमेंट्स है क्या? उसके बारे में कोई ट्रांसपेरेंसी इस वक्त नहीं है कि हम किस तरह से इस तरह की इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट्स पे हम दस्तखत करेंगे या जो दूसरे मुल्कों के साथ, यूरोपियन यूनियन के साथ, अमेरिका के साथ इस तरह जो हमारे एग्रीमेंट्स हैं उनका हम क्या करेंगे, इस वक्त साफ तस्वीर नहीं।
इस तरह से चाहे हैती हो या फ्रांस, दुनिया भर की जो पड़ताल है, दुनिया भर में जो घटनाक्रम है, उससे हम बतौर भारतीय नागरिक, बतौर भारतीय दर्शक कैसे प्रभावित होते हैं और कैसे हमें देखना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़रूरी है कि समाचार माध्यमों से जो हमें सूचना मिल रही है वह पूरी है नहीं है, और हमने अपना अंतर्राष्ट्रीय लेंस वैसे भी बहुत कमज़ोर कर दिया है। ज़रूरी है प्रबीर, हम आपके साथ बात करते हुए ये जो हमारा चश्मा है कि अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम को हम कैसे देखें, इस पर हम अपनी तीखी और पैनी नज़र आपकी मदद से बरकरार रखेंगे। शुक्रिया।